हमारे राज्य सरकार ने जो है, हमारे स्वास्थ्य मंत्री बनने के बाद ही लगभग एक सौ इक्यावन एकड़ भूमि जो है हम लोगों ने निःशुल्क कैबिनेट से पास कर करके एम्स दरभंगा के लिए दिया था।
मोदी जी पे विश्वास है आप?
हाँ, वो उस पर विश्वास है, आस्था है।
2023 में मोदी जी झूठ बोल दिए थे।
हाँ, लेकिन उनके साथ और भी जो गठबंधन के माननीय बन माननीय लोग हैं, जो माननीय बन के बैठे हुए हैं उनके साथ, उन पर भरोसा विश्वास नहीं है।
हम्म।
जो यह तीसरा शिलान्यास नहीं हो, जो दस साल में दो शिलान्यास हो गया।
कहाँ कहाँ हुआ?
एक ने डीएमसीएच में हुआ था,
अच्छा, जहाँ पे डीएमसीएच है।
डीएमसीएच में एम्स ने एम्स का शिलान्यास ही नहीं हुआ।
Darbhanga Aiims का शिलान्यास हो चुका है और यह शोभन का जगह है, शोभन में है हम अब। और कुछ ही दिन के बाद यहाँ पे आपको यह जो चौर दिख रहा है, कुछ ही दिन के बाद यहाँ पे मॉडर्न टेक्नोलॉजी का बिल्डिंग दिखेगा। उस बिल्डिंग में अच्छे अच्छे डॉक्टर दिखेंगे और यहाँ पे इलाज करवाने के लिए हज़ारों की संख्या में मरीजों का जमावड़ा लगा हुआ रहेगा। और यह चारों तरफ से देख लीजिए कि यह आज आपको चौर का नज़ारा दिखने को मिल रहा है, लेकिन यही कुछ समय के बाद आपको लगेगा कि से हाँ, हम एक अच्छा विकसित बिहार में आ चुके हैं और विकास की ओर बढ़ रहा बिहार। इसमें जो है से मोदी जी आकर के यहाँ पे शिलान्यास किए हैं और यह स्थानीय व्यक्ति हैं, इनसे बात करेंगे और इनसे जानेंगे कि यह Darbhanga Aiims बन जाने से इन लोग को क्या फ़ायदा है, क्या नहीं है, इस सब के बारे में विस्तृत रूप से जानकारी प्राप्त करेंगे। क्या नाम हुआ?
मेरा नाम चंद्रमोहन चौधरी हुआ, मैं भारतीय मिथिलांचल मोर्चा के संयोजक हैं।
हम्म, हम्म, कहाँ के रहने वाले हैं आप?
हम गोविंदपुर लहरियासराय दरभंगा के रहने वाले हैं।
अच्छा, दरभंगा के।
जी जी जी।
ये स्थल से कितना दूरी पे घर है आपका?
इस स्थल पर से मेरा दस बारह किलोमीटर का, हाँ, यहाँ से टावर दस किलोमीटर लगभग और वहाँ से दो किलोमीटर गोविंदपुर है।
दस बारह किलोमीटर। हम्म, अच्छा, 2015 में एम्स का घोषणा हुआ था अरुण जेटली जी के द्वारा किसे दरभंगा में एम्स बनेगा। उसके बाद 2020 में जाकर के कैबिनेट का फैसला आया कि से हाँ, किसे एम्स का बनाने का प्रक्रिया जारी किया जाए। उसमें तमाम जो है से बिहार सरकार प्लस में केंद्र सरकार के बीच खिंचातानी, यहाँ पे तो वहाँ पे, यहाँ पे तो वहाँ पे, ऐसे करके लफड़ा बढ़ते गया। और 2023 में जाकर के Tejaswi Yadav जो कि वर्तमान में उस समय में स्वास्थ्य मंत्री थे, तो उन्होंने सुझाव दिया था कि इसे शोभन में, दरभंगा के शोभन में ही यहाँ पे जगह है, वहाँ पे आप एम्स बनाइए जो कि काफ़ी अच्छा रहेगा। लेकिन इसको भी जांच के दौरान इसको गलत पाया गया था। तो उसके बाद जब जो है से वो कैंसिल कर दिया गया था, लेकिन फिर भी आखिर करके अब जो है से यहाँ पे एम्स बनाने की प्रक्रिया जो है से चालू होने वाला है। इस पे क्या बोलिएगा आप?
देखिए, आप भी लोकतंत्र के चौथे स्तंभ हैं।
जी।
पत्रकार महोदय, आपने सही क्वेश्चन किया है।
हम्म।
2015 में माननीय प्रधानमंत्री Narendra Modi जी ने 22 एम्स घोषित किए थे पूरे देश में, जिसमें एक दरभंगा भी था।
हम्म। जी। जी। जी।
मुझे बहुत दुख के साथ कहना पड़ता है, दुनिया कह रही है, हम भी कह रहे हैं,
हम्म। हम्म।
देश कह रहा है, अटल बिहारी वाजपेयी जी के पाठशाला के, अटल बिहारी वाजपेयी जी के विद्यालय महाविद्यालय के Narendra Modi जी प्रधानमंत्री हुए, जो वाजपेयी जी जिनका प्रोफेसर वाजपेयी जी हो, लोगों की ये आस्था है जो अटल बिहारी वाजपेयी जी ने ही इनको राजनीतिक प्रशिक्षण में इतनी तेजस्वी बनाया।
हम्म। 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 जी जी। जी जी।
कहीं से मैंने ये नहीं है, सही बात है।
हम्म।
तो लोगों को आस्था और विश्वास है, लेकिन इतनी तेजस्वी रहते हुए भी 2015 में आपने घोषित किया, दो दस बरस की कार्यकाल हुआ आपका, और फिर आप पुनः फिर प्रधानमंत्री के रूप में स्थापित हैं।
हम्म। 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 हम्म।
मेरा एक आग्रह है माननीय प्रधानमंत्री Narendra Modi जी से, जो आप स्वयं सोच सकते हैं, जो 10 साल में दो शिलान्यास हो गया,
कहाँ कहाँ हुआ?
एक ने डीएमसीएच में हुआ था,
अच्छा, जहाँ पे डीएमसीएच है,
डीएमसीएच में एम्स ने, एम्स का शिलान्यास ही नहीं हुआ, वहाँ लगभग 25-50 करोड़ रुपया का मैंने लग गया भारत सरकार का, और कई डॉक्टर, एमबीबीएस डॉक्टर का जो आवास था उनको तोड़ा गया, उस जोश खरोश उत्साह में तोड़ दिया गया, जो एम्स जैसे लगा कि कल बनेगा सो आज बन जाएगा।
कर्पूरी चौक पे जो है। हम्म। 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 जी। जी। हम्म। हम्म।
लेकिन हुआ क्या,
हम्म।
राजनीतिक दल के लोग जो गठबंधन यूपीए और एनडीए, यूपीए एनडीए, एनडीए सुबह में कुछ शाम में कुछ, उस गठबंधन से उस गठबंधन में जाते जाते हमारा एम्स को 10 साल लगा दिया गया।
हम्म। दस साल लगा दिया गया।
तो शिलान्यास एक डीएमसीएच में हुआ, दूसरा शिलान्यास फिर आज आप शोभन पंचोब कह रहा है जगह को, ये जो जगह है ना वो पंचोब जगह है, और पंचोब के ही लोगों का ये मौजे है, रकबा है, उन्होंने मुआवजा लिया है, तो इस स्थल को लोग पंचोब के रूप में दे रहे हैं।
हम्म। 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 हम्म।
तो पंचोब एम्स स्थल के रूप में जो माननीय प्रधानमंत्री Narendra Modi जी आज ने शिलान्यास किया है, लोगों को कोई उनके आस्था पर कोई भी कमी नहीं है, उन पर आस्था और विश्वास है, लेकिन उनके साथ और भी जो गठबंधन के माननीय बन, माननीय लोग हैं, जो माननीय बन के बैठे हुए हैं उनके साथ, उन पर भरोसा विश्वास नहीं है जो यह तीसरा शिलान्यास नहीं हो।
अच्छा। हम्म। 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 विश्वास है। हम्म। अच्छा। तीसरा शिलान्यास।
अगर यह दूसरा शिलान्यास हुआ तो हम लोग ऊपर वाला से प्रार्थना करते हैं कि इस एम्स का तीसरा शिलान्यास नहीं हो, अब यह एम्स उद्घाटन हो।
हम्म। मोदी जी पे विश्वास है आप?
हाँ, वो उस पर विश्वास है, आस्था है।
2023 में मोदी जी झूठ बोल दिए थे।
हाँ, फिर आपने कहा जो 2023 में उन्होंने जो भाषण के क्रम में बोला था, हाँ, तो उसमें लोगों ने उनसे कहा, लोगों ने उनसे कहा, हाँ जी, आपने जो एम्स को फाइनल कर दिया, तो आप जान सकते हैं जो किस तरह के राजनीतिक लोग की घेराबंदी होती है, अपनी वोट की राजनीति में कहाँ कहाँ क्या कर लेते हैं। आप जैसे पत्रकार लोग लोकतंत्र के चौथे स्तंभ, लोकतंत्र जो है ना चार स्तंभ से चलता है, कार्यपालिका, न्यायपालिका, न्यायपालिका, विधायिका और पत्रकारिता।
पत्रकारिता संविधान में लिखा नहीं गया है, लेकिन ऐसे माना जाता है।
और चारों स्तंभ, हाँ, लेकिन फिर भी लोग संवैधानिक नहीं है, लेकिन लोग बोलचाल में बोलते हैं कि भाई चौथा स्तंभ है।
एक आप राजनीतिक के बात बोले, 2015 में घोषणा हुआ, यही घोषणा पे 19 का चुनाव जीत गए, 20 का भी चुनाव Darbhanga Aiims के नाम पर जीत गए, 24 का भी चुनाव Darbhanga Aiims के नाम पर जीत गए, 25 के चुनाव भी जीतने का प्रयास किया जा रहा है यही शिलान्यास के नाम पर।
जी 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 जी।
इस पे आपको क्या कहना है?
मेरा ये है जो आप अगर शिलान्यास किए हैं और तीन साल अगर आप इस समय दिए हैं तो तीन साल के अंदर में यह एम्स के स्थल पर इतनी तेजी से युद्ध स्तर पर कार्य दिखाई पड़े जो लगे जो नहीं तीन साल नहीं है दो साल में ही उद्घाटन हो जाएगा।
जी। हम्म जी। दो दो साल में ही उद्घाटन हो जाए।
हाँ हो जाएगा। ऐसा युद्ध स्तर पर काम दिखाए हमको चाहिए, चूंकि मिथिला के लोग ठगे महसूस कर रहे हैं। यहाँ किसान के खेत खलिहान नहर सिंचाई चौपट है। हमारा जो पूर्वजों ने, हमारे पूर्वजों ने, आप लोग नहीं, हमारे पूर्वजों ने जो अशोक पेपर मिल, रैयाम सकरी लोहर चीनी मिल जैसा मिल दिया था, आज वो मिल चालू रहता तो आज बिहार के किसान, गरीब, मजदूर पंजाब, हरियाणा, असम, गुवाहाटी दो शाम के रोटी के लिए नहीं जाते और दर दर की ठोकरें खा रहे हों।
जी जी। नहीं जाते। जी।
बराबर बिहारी के साथ अपमान हो रहा है।
इलाज करवाने के लिए भी बाहर जाते हैं लोग।
और हमारा एक डीएमसीएच था, आज एम्स नए दुनिया में एम्स आया है, लेकिन मेरे लिए एम्स से थोड़ा सा भी कमजोर हमारा डीएमसीएच नहीं था।
जी। जी। जी।
आज डीएमसीएच को नरक की अवस्था में कौन ला दिया? आप पत्रकार महोदय, मेरा आग्रह है जो आप लोग डीएमसीएच के सभी वार्ड, एक घंटा लगेगा, ज़्यादा नहीं, एक घंटा, सर्जन वार्ड, मेडिसिन वार्ड, हाँ, आप जब उस वार्ड, गैनिक वार्ड, बच्चा वार्ड, आप सभी वार्ड अगर आप घूम लेंगे, आप उस गंदगी से, बदबू से बीमार पड़ जाएंगे। और जहां पेशेंट को 10 साल, 10 दिन, 15 दिन, महीना दिन रहना पड़ता होगा, उसके साथ जो सेवा करने वाला होता उसका क्या दुर्दशा होता होगा। तो हमारा जो डीएमसीएच था, यूपी, झारखंड, आज झारखंड अलग हुआ ना, हमारे बिहार में था, यूपी, झारखंड, बिहार, नेपाल के लोग आके अच्छा से संतुष्ट होके डीएमसीएच के इलाज से चले जाते थे।
ठीक है। यह एम्स बन जाने से आसपास के भी ज़िलों के लोगों के लिए राहत का बात बनेगा और जो यहाँ के लोगों का दर्द है, इस दर्द को साझा करने की ज़रूरत है।
न जाने इसमें यह भाई साहब बोल रहे थे कि से यहाँ पे दो बार शिलान्यास हो चुका है, तीसरा बार शिलान्यास न हो, इसका आशंका जो है से लोगों में बना हुआ है। जो कि प्रधानमंत्री जी आपसे अनुरोध है कि से तीसरा शिलान्यास की ज़रूरत न पड़े और इसको शिलान्यास करके आप गए हैं तो यह तैयार हो जाए और यहाँ पे लोग आकर के इलाज करवाएं और अच्छे खासा जितने भी दूर दराज के लोग आते हैं और बेहतर इलाज के लिए यहाँ पे आएँ। और दिल्ली बम्बे जो लोग जो है से जाते हैं अच्छे इलाज के करवाने के लिए, जो कि नहीं जाएं। आपसे भरोसा है, उम्मीद है कि से यह बन करके तैयार हो जाएगा। तीन साल का आपने टाइम लिया है तो तीन साल के अंदर में ही यह बन करके तैयार हो जाएगा। यह बहुत सत्यमेव जयते।